नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं कोई वीडियो नहीं बना रहा हूं, वीडियो मीन्स कि कोई ज्योतिष से संबंधित वीडियो नहीं बना रहा हूं। मैं कुछ कहने आया हूं, बताने आया हूं, क्योंकि ज्योतिष का एक कोर्स स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो उसके बाद में उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना है कि उस ज्योतिष के कोर्स में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे और क्या-क्या चीज सिखाएंगे। तो ये कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है, उनके लिए भी ये कोर्स है जिनको ज्योतिष का ए भी नहीं या ज्योतिष का कै भी नहीं आता, ये उनके लिए भी है, जो कि बिल्कुल स्टार्टिंग से शुरू किया जाएगा, जहां की आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ ए बी सी से इसको सीखना स्टार्ट करेंगे और अंत तक सीखेंगे और प्रेडिक्शन करना सीखेंगे। उस तरीके से ये कोर्स का हमने पूरा लेवल डिजाइन किया है। कोर्स में क्या-क्या हम लोग पढ़ाएंगे आपको, हम पढ़ाएंगे आपको मिल्की वे के बारे में कि मिल्की वे क्या होती है, हमारी आकाश गंगा क्या होती है, उसके बारे में बताएंगे। जो भी एस्ट्रोनॉमी है एस्ट्रोलॉजर को जाननी चाहिए, उसके बारे में हम उसको बताएंगे कि एस्ट्रोनॉमी क्या है और कितनी एस्ट्रोनॉमी एस्ट्रोलॉजर को जाननी चाहिए, क्योंकि एस्ट्रोनॉमी से ही astrology बनी है। उसके बाद में हम लोग बताएंगे कि बेसिक astrology सिखाएंगे कि ज्योतिष क्या है, किसी ज्योतिष की क्वालिटी क्या होनी चाहिए, टाइम की क्या इंपॉर्टेंस है, चार्ट्स की क्या इंपॉर्टेंस होती है, राशियों की क्या इंपॉर्टेंस है, राशि क्या होती है, उनके नाम क्या होते हैं, उनकी प्रकृति क्या होती है, उनसे किस तरीके से हम इंसान की प्रकृति के बारे में पता चलाते हैं। उसी प्रकार से कुंडली क्या होती है, उसमें भाव होते हैं बहुत सारे, बारह भाव, वो भाव क्या होते हैं, हर भाव का क्या मतलब होता है, हर भाव से आदमी का शरीर का कौन सा पार्ट देखा जाता है, वो भी हम बताएंगे आपको। हर भाव के कारक कौन होते हैं, स्थिर कारक कौन होते हैं, चर कारक कौन होते हैं, कौन से भाव ऐसे हैं जो शुभ होते हैं, कौन से भाव ऐसे होते हैं जो अशुभ होते हैं। उसके बाद ग्रह कैसे होते हैं, ग्रहों के क्या कारकत्व हैं, ग्रह क्या-क्या चीजें शो करते हैं। कारकत्व का मतलब क्या चीजें वो शो करते हैं, तो ग्रह किन किन चीजों को शो करते हैं, किन किन चीजों के वो सिग्निफिकेटर हैं, उनके बारे में बात करेंगे। ग्रहों के क्या गुण होते हैं, क्या क्वालिटी होती है, उनके बारे में बात करेंगे। ग्रहों की दृष्टि कैसी होती है, हम लोग astrology में दृष्टि पढ़ते हैं तो उसके बारे में बात करेंगे। ग्रह की मैत्री कैसे होती है, कौन ग्रह कौन किस ग्रह का मित्र है, कौन ग्रह किस मित्र ग्रह का शत्रु है, या कौन ग्रह किस ग्रह का सम है। तो ये मैत्री, शत्रु और सम वगैरह भी हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे। और उसके बाद हम पढ़ेंगे कौन सा ग्रह हमारी कुंडली के लिए अच्छा है, कौन सा ग्रह हमारी कुंडली के लिए अच्छा नहीं है। पंचांग भी हम लोग देखेंगे, पंचांग का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, उसको भी हम लोग देखेंगे। नक्षत्र के बारे में हम लोग पढ़ेंगे।
लगन के बारे में पढ़ेंगे, चंद्र नक्षत्र के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, दशा के बारे में पढ़ेंगे, दशा विंशोत्तरी दशा जो हमारी होती है उसके बारे में पढ़ेंगे, जो कलयुग के लिए सबसे अच्छी दशा विंशोत्तरी दशा के बारे में कहा गया है, तो विंशोत्तरी दशा के बारे में पढ़ेंगे। फिर हम भाव के बारे में पढ़ेंगे, ये तो मैंने आपको बताया। भावेश के बारे में पढ़ेंगे कि भाव का स्वामी कौन है और भाव का कारक कौन है। हर भाव का एक कारक होता है और हर भाव का एक स्वामी होता है, तो भाव, भावेश और कारक के बारे में पढ़ेंगे। कुंडली कैसे एनालिसिस करते हैं ये चीज हम लोग पढ़ेंगे। कैसे हम लोग गोचर देखते हैं, यानी ग्रहों की गति, ग्रह गतिशील हैं और ग्रह का स्थान चेंज होता रहता है। जिस समय आपका जन्म हुआ उस समय ग्रह किसी पर्टिकुलर स्थान पे थे, आज की डेट में ग्रह किसी पर्टिकुलर स्थान पे हैं, उसका आपके जीवन पे क्या प्रभाव है उसको गोचर फल कहते हैं। तो गोचर वाला फल भी हम लोग पढ़ेंगे। राहु केतु के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, वक्री ग्रह के बारे में पढ़ेंगे, ग्रह वक्री है उसका क्या मतलब है वो लोग भी हम पढ़ेंगे। वर्क चार्ट के बारे में हम पढ़ेंगे कि कितने प्रकार के चार्ट होते हैं, डी सेवन चार्ट होता है, डी थ्री चार्ट होता है, डी नाइन चार्ट होता है या डी टेन चार्ट होता है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके अलावा डिटेल के अंदर हम पढ़ेंगे विवाह के बारे में, कैसा वैवाहिक जीवन रहेगा, प्रोफेशन के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, संतान के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, कब कौन सी घटना कब घटित होगी उसके बारे में पढ़ेंगे, कौन सा खंड ऐसा होगा जो मृत्यु देने वाला होगा उसके बारे में पढ़ेंगे। ये सब चीज पढ़ने के बाद प्रैक्टिस करेंगे और हम कह सकेंगे अपने आप को कि हम एक परिपूर्ण ज्योतिष बन, बन चुके हैं। तो ये कोर्स मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हो वो ज्वाइन कर सकता है। सितंबर के लास्ट में या अक्टूबर के फर्स्ट वीक में शुरू करेंगे। सैटरडे शाम को क्लास होगी, रात शाम के सात बजे से, या संडे क्लास होगी सुबह, ये हम डिसाइड कर लेंगे एक इंट्रोडक्शन मीटिंग में। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपना एनरोलमेंट करा सकता है। लिमिटेड सीट्स हैं, आप नंबर अपना एनरोल करा लीजिए और क्लास को अटेंड करिए और बेसिक से लेके और एडवांस astrology तक पूरी astrology आप सीख सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।